Now your eighth question is your first part. Provide the number in the box such that 2 by 3 into dash is equal to 10 by 3. तो you have the number 2 by 3. आपके पास 2 by 3 फ्रैक्शन है। आपने बॉक्स में वो फ्रैक्शन लगानी है कि उसको 2 बाई 3 से मल्टीप्लाई करें तो 10 बाई 3 आए। So you have 2 by 3. अब 2 बाई 3 को किससे मल्टीप्लाई करें 10 बाई 3 आ जाए। 2 के टेबल में 10 कहाँ पे आता है? 2 फाइव ज़ार टेन, मीन्स 2 को हम 5 से मल्टीप्लाई करें 10 आ जाए। और 3 को किससे मल्टीप्लाई करें 30 आ जाए। 3 टेन ज़ार थर्टी, मीन्स 2 बाई 3 को हम 5 बाई 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा 10 बाई 3। अब उसके बाद सेकंड पार्ट उससे क्या है कि जो बॉक्स में आपके पास नंबर आता है उसकी सिंपलेस्ट फॉर्म लिखिए। जो simplest form of 5 by 10, आपके पास 5 बाई 10 आ रहा है बॉक्स में। अब 5 बाई 10 सेम टेबल पे कहाँ पे आते हैं? 5 वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो क्या सिंपलेस्ट फॉर्म है उसकी? 1 by 2। Clear? Next B part same as it, you have the fraction 3 by 5. आपके पास 3 बाई 5 है, 3 बाई 5 को किससे मल्टीप्लाई करें 24 बाई 75 आ जाए। तो नाउ चेक 3 के टेबल में 24 कहाँ पे आता है? 3 एट ज़ा ट्वेंटी फोर, तो वी 3 मल्टीप्लाई बाय 8। अब 5 को किससे मल्टीप्लाई करें 75 आ जाए। 5 फिफ्टीन ज़ा seventy five. If you have any problem, आपको डाउट है कि किससे मल्टीप्लाई करूँ, तो जो आपके पास नंबर चाहिए, आपको 75 चाहिए और इधर आपके पास क्या नंबर है 5, तो 75 को आप 5 से डिवाइड करके देखिए। 5 वन ज़ा फाइव, सेवन माइनस फाइव टू, ऊपर से हमने 5, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। सो हमारा नंबर क्या आया है? डिवाइड करके 75 को हमने 5 से डिवाइड किया, जो हमारे पास नंबर है, क्या क्वेश्चन आया? 15। मीन्स 5 को हम 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा? 75। क्लियर? मीन्स जो हमें चाहिए नंबर, उसको जो हमारे पास है नंबर उससे आप डिवाइड करके देखिए तो आपके पास रिक्वायर्ड नंबर आ जाएगा। क्लियर? अब हमने इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म भी लिखनी है जो आपके पास नंबर बॉक्स में आया है। Simplest form of 8 by 15। अब 8 बाई 15 सेम टेबल पे कहीं आते हैं? कहीं पे भी नहीं आते ना, they don't lie on the same table, so its simplest form is also 8 by 15। Clear?